हेलो स्टूडेंट्स, क्लास ट्वेल्थ सभी को नमस्कार। ह्यूमन रिप्रोडक्शन का ये हमारा नेक्स्ट लेक्चर है। पिछले लेक्चर में हमने कुछ इसमें बात की थी फर्टिलाइजेशन के बारे में पढ़ रहे थे हम, फिजिकल एंड केमिकल इवेंट्स हम देख रहे थे फर्टिलाइजेशन की। तो क्या होता है, मैंने आपको पहले भी बताया था पिछले लेक्चर में भी कि ड्यूरिंग फर्टिलाइजेशन, फर्टिलाइजेशन के दौरान क्या होता है कि स्पर्म्स जो है वो कॉन्टैक्ट आता है zona pellucida layer of the ovum, जो ओ सेकेंडरी oocyte है उसकी जो जोना पेलुसिडा लेयर है उसके कॉन्टैक्ट में आता है। और उसमें कॉन्टैक्ट में आने के बाद क्या करता है कि जो उसकी मेम्ब्रेन है उसके जैसे ही कांटेक्ट में आएगा तो जो सेकेंडरी oocyte की जो जोना पेलुसिडा वाली जो मेम्ब्रेन है उसमें कुछ चेंज आएंगे, ठीक है। तो जब चेंज आएंगे तो वो चेंज क्या करेंगे, उस मेम्ब्रेन को इतना हार्ड कर देंगे, इतना कठोर बना देंगे कि जो बाहर स्पर्म है वो स्पर्म ब्लॉक हो जाएंगे, उनकी एंट्री नहीं हो पाएगी। इसलिए इस बात से, इस बात की श्योरिटी होती है कि केवल एक ही स्पर्म जो है वो सेकेंडरी oocyte को फर्टिलाइज करता है, ठीक है। अब कुछ इवेंट्स हैं जो फर्टिलाइजेशन में, जैसे कि कौन सी कौन सी इवेंट है ये, एक्रोसोमल रिएक्शन है, cortical reaction, sperm entry, amphimixis. तो एक्रोसोमल रिएक्शन मैंने आपको बता रखा है कि स्पर्म के हेड के ऊपर एक्रोसोम प्रेजेंट होता है, ठीक है, जिसके अंदर एंजाइम्स भरे होते हैं, लाइसो, ये लाइसोजाइम की तरह बिहेव करता है ये, ठीक है। तो हम सबसे पहले इसी रिएक्शन के बारे में देखते हैं। एक्रोसोमल रिएक्शन क्या होता है कि आफ्टर ओव्यूलेशन, जैसे ही ओव्यूलेशन हुआ, सेकेंडरी oocyte है वो फ्लोपियन ट्यूब के एम्पुला पार्ट में चला गया, ठीक है, और उधर से उसने वेट किया किसका, स्पर्म का। तो जब स्पर्म एंट्री होती है, स्पर्म आ गया, ठीक है, तो स्पर्म का जो हेड है उसके ऊपर एक्रोसोम प्रेजेंट है, ठीक है। तो फिर इसमें एक बात और भी लिख रखी इसने, कैपिस्टेटेड स्पर्म। कौन सा स्पर्म है, कैपिस्टेटेड। कैपिस्टेटेड का मतलब एक्टिव स्पर्म है। हमें, मैंने आपको बताया था कि जो रिप्रोडक्टिव ट्रैक्ट है, जो जेनिटल ट्रैक्ट है, उसमें स्पर्म का कैपिस्टेशन होता है, और पिछले लेक्चर में मैंने इसके बारे में पूछा भी था आपसे, कैपिस्टेशन क्या होता है, ठीक है। क्या होता है कि जो स्पर्म हेड है उसके एक्रोसोम के ऊपर जो आउटर कोटिंग होती है ग्लाइकोप्रोटीन्स की, वो लेयर उतर जाती है, ठीक है, और उसको हम, उस प्रोसेस को हम कैपिस्टेशन बोलते हैं, ठीक है। तो जब उससे कैपिस, उस स्पर्म जो है बहुत ज़्यादा एक्टिव हो जाएगा, स्पीडली हो जाएगा, और फिर वो किसमें भाग लेगा, एक्रोसोमल रिएक्शन में। उसमें क्या होता है कि जैसे ही सेकेंडरी oocyte की बाहर वाली लेयर से ये टच होता है, मीन्स फ्यूज होता है स्पर्म हेड, एक्रोसोम वाला हेड जो है, तो एक ब्लास्ट की तरह काम करता है, जैसे कि इसमें एक बिगेस्ट लाइसोजाइम की तरह काम करता है और उसमें ब्लास्ट कर देता है उस मेम्ब्रेन में, ठीक है, और उसको फोड़ के उसके अंदर घुस जाता है। तो इसमें कुछ केमिकल्स होते हैं एक्रोसोमल हेड में, और जिनको उन केमिकल्स को हम कलेक्टिवली बोलते हैं स्पर्म लाइजिन्स। तो ये ए I P M T का क्वेश्चन है, स्पर्म लाइजिन्स बोलते हैं उनको, ठीक है। अब इसमें कौन से कौन से एंजाइम होते हैं, पहला एंजाइम है हाइलुरोनिडेज। हाइलुरोनिडेज जो है ये किस पे काम करेगा, क्या होता है, देखो जैसे सेकेंडरी oocyte है उसके बाहर क्या क्या प्रेजेंट है, कोरोना रेडिएटा है, फिर जोना पेलुसिडा है। लेकिन कोरोना रेडिएटा के बाहर भी एक मतलब ग्राउंड सब्सटेंस प्रेजेंट होता है, उसका नाम है high high hyaluronic acid, hyaluronic acid, ठीक है। और उसको रिमूव करने के लिए कौन एंजाइम काम करता है उसके ऊपर, हाइलुरोनिडेज एंजाइम, ठीक है। तो इसने बोल दिया ना एक्ट ऑन ग्राउंड सब्सटेंस। अब ग्राउंड सब्सटेंस कौन सा था, हाइलुरोनिक एसिड था फॉलिकल सेल्स के अंदर, जहाँ पर फॉलिकल सेल प्रेजेंट थी, ठीक है। और उसको हम क्या बोलते हैं, उस किसकी मदद से काम करेगा, वो डाइजेस्ट करेगा उस एसिड को हाइलुरोनिडे हाइलुरोनिडेज एंजाइम की मदद से, ठीक है। फिर इसमें आगे नेक्स्ट एंजाइम है कोरोना पेनिट्रेटिंग एंजाइम। अब बाहर कोरोना रेडिएटा लेयर है जो फॉलिकल सेल से बनी हुई है, तो कोरोना रेडिएटा जो सेल्स है उसको डिजोल्व करेगा कोरोना पेनिट्रेटिंग एंजाइम, इसको डिजोल्व कर देगा। फिर जोनालाइसिन, इसको एक्रोसिन भी बोलते हैं, जोनालाइसिन जो है वो डाइजेस्ट करता है किसको, जोना पेलुसिडा लेयर को, जोना पेलुसिडा लेयर को डाइजेस्ट कर देगा। अब इसमें कुछ कंडीशंस रिक्वायरमेंट रिक्वायर्ड होती हैं एक्रोसोमल रिएक्शन के लिए जो ज़रूरी हैं, वो है ऑप्टिमम पीएच, पीएच का ऑप्टिमम होना ज़रूरी है, मैग्नीशियम आयन प्रेजेंट होने ज़रूरी है, कैल्शियम आयन ज़रूरी है और ऑप्टिमम टेम्परेचर होना ज़रूरी है। अब देखो ऑप्टिमम टेम, ये सारी कंडीशन फर्टिलाइजेशन के लिए ज़रूरी होती हैं। अगर ये इनमें से एक भी कंडीशन मान लो मतलब मिस है तो उसमें फर्टिलाइजेशन नहीं हो पाएगी। जैसे कि ऑप्टिमम टेम्परेचर की बात करें, क्या था मान लो किसी किसी महिला को ट्यूबरकुलोसिस है या और कोई डिसऑर्डर है, डिजीज़ है, तो कई बार कैसे जैसे मान लो टीबी की बात करें तो उसमें टेम्परेचर हायर साइड होता है उसका। जब बॉडी का नॉर्मल से हाई हाई साइड टेम्परेचर रहेगा तो उसमें फर्टिलाइजेशन के चांसेस जो हैं बहुत ज़्यादा कम हो जाएंगे, ठीक है। तो इस प्रकार से ये कंडीशन ज़रूरी होती हैं एक्रोसोमल रिएक्शन के लिए, ठीक है। अब ये देखिए इसमें कोरोना रेडिएटा बाहर है, ठीक है, फॉलिकुलर सेल्स, फिर जोना पेलुसिडा ये येलो कलर का दिखा रखा है, जेली कोट बोलते हैं इसको। फिर अंदर क्या है, एग सेल और ओवम हम इसको बोलते हैं, सेकेंडरी oocyte बोलते हैं। तो इसमें स्पर्म जो है कैसे पहले की स्पर्म एड किससे जाके मतलब टच होगा, ये जैसे फॉलिकुलर सेल से टच होता हुआ ये जोना पेलुसिडा के पास जाएगा, जोना पेलुसिडा को पेनिट्रेट करना शुरू कर देगा। तो देखो पेनिट्रेट होना शुरू हो गया, ठीक है, अंदर आ गया। अभी ये अंदर आने के बाद स्पर्म के हेड से क्या निकल गया, न्यूक्लियस निकलेगा और सेंट्रियोल। बताया था आपको सेंट्रियोल कौन सा सेंट्रियोल था, प्रोक्सिमल सेंट्रियोल, उसके अंदर एंट्री कर जाएगा, ठीक है। अब है binding of sperm to the secondary oocyte induced depolarization of the oocyte plasma membrane, this prevent polyspermy. अब इसका मतलब क्या है, जैसे ही स्पर्म ने सेकेंडरी oocyte के साथ बाइंड अप किया, मतलब जुड़ा वो, वैसे ही जो oocyte की मेम्ब्रेन है जो सेकेंडरी ऊसाइट की मेम्ब्रेन है। अब मेम्ब्रेन कौन सी होगी? मेम्ब्रेन होती है जोना पेलुसिडा के अंदर की तरफ, ठीक है। तो वो मेम्ब्रेन जो है उसका डीपोलराइजेशन हो जाएगा। डीपोलराइजेशन का मतलब क्या होता है कि पहले वो पोलराइज कंडीशन में थी, वो वो पोलराइज कंडीशन का मतलब क्या है कि उस मेम्ब्रेन के बाहर जो है वो पॉजिटिव, उस पॉजिटिव चार्ज रहेगा बाहर और अंदर की तरफ नेगेटिव, ठीक है। लेकिन जैसे ही स्पर्म की बाइंडअप होगी सेकेंडरी ऊसाइट के साथ, तो साइन जो है, चार्ज जो है वो चेंज हो जाएंगे, बाहर की तरफ नेगेटिव हो जाएगा और अंदर की तरफ पॉजिटिव, और इसी को हम डीपोलराइजेशन बोलते हैं, ठीक है। तो depolarisation of the oocyte plasma membrane, और इससे क्या होगा कि जोना पेलुसिडा जो है वो और भी हार्ड होती चली जाएगी, उसको हम पॉलीस्पर्मी, उस, उस, उससे फिर क्या होगा कि जो स्पर्म है, बाहर जो स्पर्म है वो एंट्री नहीं कर पाएंगे, तो पॉलीस्पर्मी को वो प्रिवेंट करती है। पॉलीस्पर्मी का मतलब बहुत ज़्यादा स्पर्म। फिर आते हैं cortical reaction. Cortical reaction acrosomal reaction के बाद होने वाली रिएक्शन। इसमें क्या होगा कि जैसे स्पर्म मेम्ब्रेन जो है ऊसाइट की प्लाज्मा मेम्ब्रेन से फ्यूज हुई, ठीक है, तो सेकेंडरी ऊसाइट जो है वो कॉर्टिकल रिएक्शन शो करेगा। अब कॉर्टिकल रिएक्शन क्या होगी, देखो मैंने आपको बताया कि स्पर्म की जो मेम्ब्रेन है, स्पर्म की मेम्ब्रेन जो ऊसाइट की प्लाज्मा मेम्ब्रेन उसके साथ फ्यूज हुई, जैसे ही फ्यूज होते ही क्या होगा कि जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन है, ऊसाइट की जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन है उसके अंदर की साइड में कॉर्टिकल ग्रेन्यूल्स प्रेजेंट है। अब कॉर्टिकल ग्रेन्यूल्स क्या होते हैं, देखो हमें पता है कि कोई राउंड स्ट्रक्चर है, कोई राउंड स्ट्रक्चर है, उसके अंदर की साइड उस इसे को हम बोलते हैं कॉर्टेक्स, ठीक है, और उसके अंदर पाए जाने वाले कण, कण हम बोल सकते हैं, तो उनको हम बोलते हैं कॉर्टिकल ग्रेन्यूल्स, ठीक है, वो अंदर प्रेजेंट है प्लाज्मा मेम्ब्रेन के अंदर। तो वो क्या करेंगे, वे ग्रेन्यूल्स जो हैं प्लाज्मा मेम्ब्रेन के साथ फ्यूज हो जाएंगे, उस साइड के प्लाज्मा मेम्ब्रेन के साथ फ्यूज हो जाएंगे और कुछ केमिकल्स रिलीज करेंगे, और उन केमिकल्स में होंगे कुछ एंजाइम्स, कॉर्टिकल एंजाइम्स बोलते हैं, ठीक है। और वो एंजाइम कहाँ पर रिलीज होंगे, between plasma membrane and zona pellucida. Zona pellucida और प्लाज्मा मेम्ब्रेन के बीच में वो एंजाइम्स रिलीज होंगे, और वही एंजाइम, वही केमिकल्स क्या करेंगे, जोना पेलुसिडा को और भी ज़्यादा हार्ड कर देंगे, जिससे कि एंट्री, अनदर स्पर्म की एंट्री जो है वो रुक जाएगी, ब्लॉक हो जाएगी, ठीक है। ये थी कॉर्टिकल रिएक्शन। फिर स्पर्म एंट्री, स्पर्म एंट्री जो है वो किस प्रकार से होती है, तो आपको बताएं, जैसे कि स्पर्म आ रहा है, अब स्पर्म को ये ऐसा नहीं कि स्पर्म कहीं पर भी जाके उसके बाइंड अप कर जाएगा सेकेंडरी ऊसाइट से, कहीं पर भी नहीं। उससे पहले क्या करेगा, सेकेंडरी ऊसाइट उसको सिग्नल प्रोवाइड करवाएगा, ठीक है, और वो सिग्नल किस फॉर्म में होगा उसको बोलते हैं फर्टिलाइजेशन कॉन। मतलब बाहर की तरफ एक प्रोट्रूड स्ट्रक्चर, मतलब बाहर की तरफ एक स्ट्रक्चर निकलेगा। जैसे कि देखो इस डायग्राम में देखो, ऊपर वाले स्पर्म एंट्री के बिल्कुल साथ लगती जो डायग्राम है, इसमें इसमें क्या है, जो बड़ा स्ट्रक्चर दिखा रखा है ये सेकेंडरी ऊसाइट है, और जो ये छोटा और इसके साथ पीछे टेल है ये स्पर्म है। तो इसने देखो एक कोन शेप बना रखी है, ठीक है। तो यहाँ पर आके देखो स्पर्म हेड ऑलरेडी पहले से ही पॉइंटेड है आगे से, और ये एक कोन बनाएगा सेकेंडरी oocyte और यहाँ पर आगे ये बाइंड अप करेगा। तो इसको हम कोन ऑफ रिसेप्शन या फर्टिलाइजेशन कोन बोलते हैं। At the time of contact with the sperm the secondary oocyte form a projection cone of reception और fertilization cone which receive the sperm, जिससे वो स्पर्म को रिसीव करेगी, ठीक है। फिर जैसे ही स्पर्म को रिसीव किया तो प्रोक्सिमल सेंट्रियोल जो है स्पर्म का, देखो प्रोक्सिमल सेंट्रियोल जो है बिना किसी उसमें कोई भी मतलब एक तरह से कोई भी चेंज नहीं है जब वो स्पर्म के अंदर प्रेजेंट था, ठीक है। और स्पर्म के अंदर देखो दो सेंट्रियोल प्रेजेंट होते हैं, प्रोक्सिमल और डिस्टल। मैंने आपको पहले बता रखा है डिस्टल जो है वो जो फ्लैजिला है उसकी मूवमेंट में हेल्प करता है, ठीक है, जबकि प्रोक्सिमल सेंट्रियोल जो है वो एक्स्ट्रा प्रेजेंट होता है। अब प्रोक्सिमल सेंट्रियोल देखो जैसे स्पर्म की मेम्ब्रेन प्लाज्मा सेकेंडरी oocyte की प्लाज्मा मेम्ब्रेन के साथ फ्यूज हुई और उसने अपने स्पर्म ने क्या किया कि न्यूक्लियस और प्रोक्सिमल सेंट्रियोल को सेकेंडरी oocyte के अंदर रिलीज कर दिया, ठीक है। अब जो प्रोक्सिमल सेंट्रियोल है वो स्पर्म का जो है वो डिवाइड होगा, ठीक है, दो सेंट्रियोल बनाएगा। अब दो सेंट्रियोल की क्यों आवश्यकता पड़ी, मैंने आपको बताया रखी सेल डिवीजन के दौरान जैसे माइटोटिक स्पिंडल बनते हैं तो उसमें स्पिंडल में दो सेंट्रियोल की आवश्यकता पड़ती है सेल डिवीजन के दौरान, ठीक है, इसलिए वहाँ पर दो सेंट्रियोल बने। तो स्पर्म का जो प्रोक्सिमल सेंट्रियोल है वो डिवाइड करके दो सेंट्रियोल बनाएगा और generate the mitotic spindle apparatus. Apparatus क्या है? Cytoplasm of secondary oocyte. Apparatus का मतलब सेकेंडरी oocyte का साइटोप्लाज्म, ठीक है, तो वहाँ पर ये डिवाइड करेगा। फिर कैरियोगैमी, एम्फीमिक्सिस बोलते हैं इसको। अब कैरियोगैमी में क्या होगा, कैरियोगैमी में स्पर्म एंट्री जो है stimulate the secondary oocyte, sperm की एंट्री जैसे ही सेकेंडरी oocyte के अंदर होगी तो स्टिमुलेट हो जाएगा और complete suspended second meiosis division. तो मैंने आपको देखो जब उसका स्ट्रक्चर बता रहा था, ऊजेनेसिस हम पढ़ रहे थे, तो वहाँ पर मियोसिस जो सेकंड था वो कंप्लीट नहीं हुआ था, वो अरेस्ट हो गया था वहाँ पर। तो अब ये यहाँ पर कंप्लीट होगा। अब ये कंप्लीट कैसे होगा कि जैसे कि भाई स्पर्म ने क्या किया, न्यूक्लियस और प्रोक्सिमल सेंट्रियोल को सेकेंडरी oocyte के अंदर रिलीज कर दिया, ठीक है, साइटोप्लाज्म के अंदर। तो वहाँ पर जो अरेस्टेड थी मियोसिस सेकंड, ठीक है, अरेस्टेड थी, तो वहाँ पर क्या किया, सेंट्रियोल जैसे प्रोक्सिमल सेंट्रियोल गया वहाँ पर डिवाइड किया, दो सेंट्रियोल बनाए और उन्हें स्पिंडल बनाने शुरू कर दिए और क्रोमोसोम्स को डिवाइड करना शुरू कर दिया, ठीक है। तब तक जो स्पर्म का न्यूक्लियस है वो वेट करेगा, इंतज़ार करेगा, क्योंकि उसको न्यूक्लियस गया था, जो स्पर्म का न्यूक्लियस वो फ्यूज होने गया था किसके न्यूक्लियस के साथ, सेकेंडरी oocyte के न्यूक्लियस के साथ, ठीक है, ओम के न्यूक्लियस के साथ। लेकिन अभी न्यूक्लियस डिवाइड, उसका खुद ही न्यूक्लियस डिवाइड कर रहा है अभी, ठीक है, उसके क्रोमोसोम डिवाइड कर रहे हैं, मियोसिस सेकंड कंप्लीट हो रहा है। जब मियोसिस सेकंड कंप्लीट होगा तब जाके न्यूक्लियस जो है उसके साथ फ्यूज करेगा, मेल न्यूक्लियस जो है उसके साथ फ्यूज करेगा फीमेल वाले के साथ, ठीक है। और जब डिवीजन कंप्लीट हुआ तो उसमें मैंने आपको बताया था कि एक सेकंड पोलार बॉडी रिलीज होगी और एक सेकेंडरी मैच्योर ओवम रिलीज होगा। तो ये मैच्योर ओवम जो बड़े वाला है ग्रीन में बॉक्स में बंद कर रखा है, ये मैच्योर बड़े वाला हिस्सा है, तो यहाँ पर जो ब्लैक में है वो मेल न्यूक्लियस है, ठीक है, तो इसके साथ फ्यूज हो जाएगा। और इधर जो है छोटा जो सर्कल है इसमें जो है ये है सेकेंडरी पोलर बॉडी, ठीक है, तो इस प्रकार से ये काम करेगा। They produce a haploid mature ovum and second polar body. The head of the sperm which contain the nucleus separate from the middle piece and tail, it become male pronucleus. Male pronucleus बन जाएगा, वो मैंने आपको बता दिया, जब अंदर जाएगा तो वो, ठीक है। Second polar body and sperm tail get degenerate, जो सेकंड पोलर बॉडी है वो स्पर्म जो टेल है वो डिजनरेट कर जाएंगी। न्यूक्लियस जो ओवम का है वो फीमेल प्रोन्यूक्लियस था, ठीक है, और फिर वहाँ पर कैरियोगेमी, कैरियोगेमी का मतलब न्यूक्लियस का fusion, N plus N diploid zygote बन जाएगा, ठीक है, fertilize ovum known as zygote, ठीक है। अब सिग्निफिकेंस क्या है, फ़ायदे क्या है फर्टिलाइजेशन के, इसमें देखो फर्टिलाइजेशन में ये फ़ायदे हैं कि it restore the diploid number of chromosome. हमें पता है कि फीमेल में 46 और मेल में 46 होते हैं, लेकिन जब गैमेट फॉर्मेशन हुई थी तो फोर, अ, 23, 23 हो गई थी, ठीक है, लेकिन वो 23, 23 मिलके वापस रिस्टोर हो जाएंगे कहाँ पर, उस जाइगोट में, ठीक है, डिप्लॉयड नंबर ऑफ क्रोमोसोम हो जाएंगे। फिर इंट्रोड्यूस जो सेंट्रियोल था, सेंट्रियोल उसमें मैच्योर एग के अंदर आया, जो मैच्योर एग के अंदर वैसे, वैसे तो सेंट्रियोल होता नहीं है, लेकिन स्पर्म ने अपना सेंट्रियोल देके उसको डिवाइड करवाया। फिर दूसरा determine the sex in embryo, embryo का सेक्स डिटर्मिनेशन भी होता है, जैसे कि हमें पता है कि मे, अब इसमें कौन डिटर्मिनेशन करता है, मेल डिटर्मिनेशन करता है, क्यों? क्योंकि मेल के पास एक्स क्रोमोसोम्स, सॉरी एक्स वाले स्पर्म भी होते हैं, एक्स क्रोमोसोम कंटेनिंग स्पर्म, और दूसरा स्पर्म कंटेनिंग वाई क्रोमोसोम वो भी होते हैं, ठीक है। तो और फीमेल के साथ ओन-, पास ओनली केवल एक्स क्रोमोसोम वाले ओवम होते हैं, ठीक है। तो इसलिए डिटर्मिनेशन कौन करता है, मेल डिटर्मिनेशन करता है सेक्स का, कि भी मेल होगा या फीमेल, ठीक है। Combine the characters of two parent, दोनों पेरेंट्स के करेक्टर कंबाइन होंगे। फिर इनिशिएट क्लीवेज, फर्टिलाइजेशन होने के बाद क्या करेगा, जाइगोट जो है वो डिवाइड करेगा माइटोटिकली। जब डिवाइड करेगा एम्ब्रियो बनने के लिए तो उस डिवीजन को हम क्लीवेज बोलते हैं। क्या बोलते हैं उसको, क्लीवेज बोलते हैं। तो आज के लेक्चर में इतना ही, इसको नोट करें, अच्छे से समझें इसको, ठीक है। Thank you and have.